नमस्ते दोस्तों यहां जो आप पौधे मेरे हाथ में देख रहें यहां बैगान के पौधे हैं जिसे ब्रिंजल इंगलिश में कहते हैं तो यहां जो पौधे आप देख रहें यहां मैंने मार्केट से खरीत के लाया है तो बहुत से लोग इन पौधों को पहले बीच से थोड़ा बड़ा कर लेते, 10 सेंटिमेटर के आसपास इसकी लेंग्त है और इन पौधों को मार्केट में बेचने के लिए लाते हैं, लोग इन पौधों को लगाते है घर पर तो जैसे कि हमने भी इन पौधों को लेके लाया है आप चाहे तो बीज इसके मिल जाते हैं और उससे भी आप पौधे त्यार कर सकते हैं तो इन पौधों को हम मिट्टी में लगाने वाले हैं तो यहां देखिए पौधे यहां पौधे कोंते फिराइटी के यहां हमें पता नहीं है क्योंकि यहां मार्केट से खरीद के लाया है तो आप देख पा रहे होंगे कि हमने यहां गड्डे खोदे हैं और इन गड्डों में हम पौधे लगाने वाले हैं आप चाहे तो इन गड्डों में वर्मी कंपोस्ट या गोबर का खाद डाल सकते हैं ताकि पौधों का अच्छे से विकास हो पाए और पौधे लगाने से पहले मिट्टी को गिला कर ले ताकि आप इन पौधों को अच्छे से लगा सके यहां जो पौधे अभी आपको तेड़े दिखरे यहां सिधे हो जाते हैं जैसे की यहां मट्टी तीन चार दिन में सेट हो जाएंगी अभी जन्वरी का मेना चालूए और इन पौधों को हम लगा रहे हैं इन पौधे पर हम कलम भी करेंगे टमाटर के पौधे बैगन के उपपर सक्सेस्फुली ग्राफ्ट होते हैं और इसके वीडियो शूट करेंगे हम जब इहां पौधे बड़े हो जाएगे तब तो इन पौधों को देखिए हमने लगा दिया है और आपको पानी डालते रहना इन पौधों को दस दिनों के बाद में आप देख पा रहे होंगे कि मिट्टी वहाँ पर अच्छे तरीके से बैठ चुकी है और पौधा सीधा हो गया है अब इन पौधों का डेवलप्मेंट होंगा और कुछ दिनों के बाद में यहां पौधे बड़े हो जाएगे आप चाहे तो बैगन के पौधे कुंडी में आप बड़ा कर सकते हैं अगर आपके यां जगा नहीं होंगी तो जब यहां पौधे बड़े हो जाएंगे तब हम इन पौधों पर टमाटर के पौधे की कलम करके देखेंगे और उसके भी वीडियो हम अपलोड करेंगे जब यहां पौधे बड़े हो जाएंगे तब तो यहां देखिए पौधे जो हमने लगाये थे और दो लोगे, लोगे कर दो दो कि उना दो खिला है अजर खिली आड़े हैं